Hello students, very very good morning. कैसे हो आप सभी? तो कल हमने Psychology की फर्स्ट वीडियो आपके लिए डाली थी, इसमें तकरीबन 150 important topics हमने स्टडी किए थे और काफ़ी ज़्यादा थ्योरीज भी उसमें हमने देखी थी। तो आज हम आपके पास स्टडी करेंगे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy का एक और पार्ट, जिसमें हमने आपसे पूछा भी था कि अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसमें तकरीबन 9 चैप्टर आपके पास हैं और हर एक चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि उसमें हमने थ्योरी को कवर किया हुआ है। वैसे तो क्वेश्चन तो डायरेक्टली बहुत सारे मिल जाते हैं, लेकिन थ्योरी मिलना मुश्किल होता है। तो जितनी भी आपकी एनसीईआरटी में Psychology है तो उसकी इंपॉर्टेंट थ्योरी हम आपके पास यहाँ पे लेके आए हैं, क्योंकि आपकी डिमांड भी थी। ओके, हो सकता है वीडियो में थोड़ा सा लंबा टाइम लग जाए, कोई बात नहीं, हम अच्छे से आराम से अपने जितने भी टॉपिक्स हैं उन सबको क्या करेंगे यहाँ पे कवर अप करेंगे। क्लियर? बाकी कोई भी इशू होगा या कोई भी टॉपिक आपको और चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, वो भी टॉपिक्स जो हैं हम आपके लिए जो है वो प्रेजेंट कर देंगे, यानी आने वाले वीडियोस के अंदर। क्लियर? इसके बाद आपके पास Chemistry हो गई एंड अदर टॉपिक्स भी हम आपके पास लेकर आएँगे। ओके, चलिए, तो जो फर्स्ट टॉपिक है वो है व्हाट इज Psychology। देखो, जब भी हम पढ़ते हैं हम बोलते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy, ठीक है। Child development and pedagogy basically teaching learning process का एक पार्ट है, यानी किस तरीके से बच्चा डेवलप होता है। लेकिन जो Psychology वर्ड है, ठीक है, मनोविज्ञान, यानी हमारे मन का विज्ञान, ठीक है, करंटली इसको आपके पास science of human behaviour, human processes को आप समझते हो। तो जो Psychology वर्ड है वो आपके पास एक ग्रीक वर्ड है जो कि साइकी प्लस लोगस से मिलके बना है, ठीक है, साइकी प्लस लोगस से मिलके वो बना है। इसको मैं मार्क कर देता हूँ ना, मार्क करके अच्छा आपको समझ भी आएगा। अभी थोड़ा सा हैंग कर रहा, क्यों कर रहा है ये, ठीक है। साइकी ग्रीक वर्ड है, साइकी एंड लोगस। साइकी का मतलब होता है सोल और लोगस का मतलब होता है आपके पास साइंस या स्टडी ऑफ सब्जेक्ट। तो Psychology क्या हो गया आपके पास, स्टडी ऑफ सोल और माइंड हमारे पास हो गया, ठीक है। करंटली देखा जाए तो Psychology को mental process, experience and human behaviour in different context के साथ भी डील किया जाता है, ठीक है। और Psychology एक नेचुरल साइंस भी है, क्योंकि आप इसको साइंटिफिकली वे में स्टडी करते हैं, प्लस साथ में सोशल साइंस की फॉर्म में भी आप इसको रिप्रेजेंट करते हो। लेकिन अगर कभी भी क्वेश्चन आ जाए तो हम इसको आपके पास as a social science consider करते हैं। क्यों? क्योंकि जो आपके पास Psychology है, ठीक है, उसमें आप देखो हर एक पर्सन हर जगह के ऊपर सेम बिहेव तो करेगा नहीं, अलग-अलग टाइप से बिहेव करेगा। तो समाज में किस तरह से हम रहते हैं, क्योंकि हम एक सोशल एनिमल हैं, तो सोशल एनिमल मीन्स कि आपके पास सोसाइटी में किस तरीके से आप रह रहे हो, किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स वहां पे कवर हो रही है। ओके, तो Psychology as a social science भी आप कंसीडर करते हो। और नेचुरल साइंस का मतलब है कि आप एक हाइपोथेसिस करते हो, एक अजम्पशन रिजल्ट बनाते हो और उसी के बेसिस के ऊपर जो फाइनल रिजल्ट जो है वो निकालते हैं।
अब क्या बोलते हैं आपके पास इन 1879, ठीक है, जो मॉडर्न Psychology आई थी 1879 में एक्सपेरिमेंटल लेबोरेटरी सेट की गई थी लिप्जिग जर्मनी में, जो विलियम वुंट थे आपके पास उनके द्वारा, ठीक है। ये क्या करना चाहते थे, ये काफी ज्यादा इंटरेस्टेड थे आपके पास study of consciousness experience and wanted to analyse the constituent और बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ माइंड। और ये भी पीवाईक्यू है, मैं यहाँ से बता भी सकता हूँ आपको कितने क्वेश्चन। देखो ये भी पीवाईक्यू है आपके पास, ये भी आपके पास पीवाईक्यू है, ये भी आपके पास पीवाईक्यू है। नंबर डाल सकते हो आप इसको, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 आपके पास कब सेट की गई है, नंबर 4 कहाँ सेट की गई है, नंबर 5, ठीक है, और आपके पास किसके द्वारा सेट की गई है, नंबर 6। तो टोटल 6 क्वेश्चन तो आपके यहीं से बन गए, ठीक है। ये क्वेश्चन अभी करंटली पूछा गया था कि ये स्टेटमेंट किसके द्वारा कही गई, यानी कौन था आपके पास जो इंटरेस्टेड था और स्टडी करना चाहता था कॉन्शियसनेस एक्सपीरियंस को and want to analyse the constituent of building block of mind, तो वो थे आपके पास विलियम वुंट, ठीक है। इन्हीं की स्टेटमेंट्स हैं सारी ये, तो यहाँ पे मैं नंबर डालता रहूँगा आपके पास वन बाई वन करके, ठीक है। जो Psychology है आपके पास, ठीक है, उन्होंने एक मेथड निकाला जिसको बोलते हैं इंट्रोसेप्शन मेथड। ओल्डेस्ट मेथड होते हैं आपके पास इंट्रोसेप्शन मेथड। ये भी आपके पास एग्जाम में पूछा गया है कि ओल्डेस्ट मेथड कौन है। इसी को आपके पास स्ट्रक्चरलिस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। तो स्ट्रक्चरलिस्ट अप्रोच से ऑलरेडी आपके पास क्वेश्चन एग्जाम में आया है। इंट्रोसेप्शन काफी ज्यादा सब्जेक्टिव होता है और ये एग्जाम में पूछा गया है कि स्ट्रक्चरलिस्ट या इंट्रोसेप्शन मेथड को यूज क्यों नहीं किया जाता, क्योंकि बहुत ज्यादा सब्जेक्टिव होता है। क्योंकि देखो, introspection was a procedure in which individual or subject in psychological experiment were asked to describe in detail their own mental process and experience. अब मैं आपको बोल दूं कि आप अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताइए, अपनी मेंटल प्रोसेस के बारे में बताइए, तो हो सकता है कुछ लोग बताने में जो है वो कंफर्टेबल हो, कुछ लोग बताने में कंफर्टेबल ना हो। यानी ये एकदम सही मेथड नहीं है, क्योंकि जो कंफर्टेबल है उनके लिए तो सही है, लेकिन जो कंफर्टेबल नहीं है उनके लिए तो सही नहीं होगा ना। तो यहाँ से आप चेक कर लो कि आपके पास तकरीबन 10 क्वेश्चन तो यहीं से बने हुए हैं, है ना, प्रीवियस ईयर के 10 क्वेश्चन इस फर्स्ट पैरा से ही हमने निकाल दिए। फिर आपके पास एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट आए जिसको जो है विलियम जेम्स, ठीक है। इन्होंने क्या किया, लेबोरेटरी सेट की थी तुरंत बाद जब लिप्जिग में की गई थी विलियम वुंट के द्वारा, उन्होंने कैम्ब्रिज मस्कट्स में आपके पास जो है एक लेबोरेटरी सेट कर दी, ठीक है। और इन्होंने एक न्यू अप्रोच दी जिसको बोलते हैं फंक्शनलिस्ट अप्रोच, वो भी ह्यूमन माइंड को स्टडी कर रहे थे, ठीक है। तो आपके पास जो विलियम जेम्स है, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एनवायरनमेंट के साथ डील की, ठीक है। यानी instead of focusing on the structure of mind, psychology should instant study what the mind does and how behavior function in making people deal with their environment, यानी एनवायरनमेंट के साथ। तो इनकी स्टेटमेंट क्या थी, Consciousness as an ongoing stream of mental process interaction with the, the environment form the core of the psychology. ठीक है, तो ये भी आपके पास एग्जाम में ऑलरेडी पूछा गया है कि आपके पास कैम्ब्रिज में किसके द्वारा सेट की गई है, फिर आपके पास ये स्टेटमेंट आ गई थी कि स्टेटमेंट किसके द्वारा जो है वो दी गई है। फिर उसके बाद ट्वेंटियथ सेंचुरी में जो गेस्टल साइकोलॉजिस्ट है जो डील करते थे आपके पास होल के साथ, यानी प्रॉब्लम को complete with the help of insight, ठीक है, एक पैटर्न होता है उनका, उस पैटर्न वो चीज़ों को स्टडी करते हैं। तो जर्मनी में आए थे तुरंत स्ट्रक्चरलिज्म जो अप्रोच आई थी उसके रिएक्शन में, ठीक है। इनका क्या फोकस था आपके पास, organisation of perceptual experience instead of looking the component of the mind. देखो विलियम जेम्स हो गए या आपके पास वुंट थे, वो माइंड को स्टडी कर रहे थे, ठीक है, और इन्होंने बात की यहाँ पे परसेप्शन की। Clear. Yet another to structuralism, देखो स्ट्रक्चरलिज्म से आपके पास है बिहेवियरिज्म। अराउंड 1910 जॉन वॉटसन, ठीक है, फादर ऑफ बिहेवियरिज्म भी इनको बोलते हैं, इन्होंने mind and consciousness as a subject matter of psychology इस सिस्टम को रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने क्या बोला, psychology as the study of behaviour और रिस्पॉन्स, यानी स्टिमुलस, एस आर टर्म जो आपके पास आती है, which can be measure the studies objectively. Behaviorism of Watson was further developed by mainly influential psychologist who are known as a behaviorist. तो ये बिहेवियरिज्म से रिगार्डिंग थे आपके पास, ठीक है। फिर ह्यूमनिस्ट अप्रोच आई। ह्यूमनिस्ट जो थे वो पॉजिटिव व्यू की तरफ जाते थे। एक क्वेश्चन आता है, according to humanist all peoples are, यानी सभी लोग कैसे होते हैं, सभी लोग अच्छे होते हैं इनके अकॉर्डिंग, है ना, पॉजिटिव व्यू के साथ देखा गया। जैसे कार्ल रॉजर्स आपके पास हो गए, अब्राहम मास्लो आपके पास हो गए, है ना। एम्फेसिस द फ्री विल, इन्होंने बात की free will of human being and their natural strength to grow, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है। और एक इंपॉर्टेंट आपके पास यहाँ पे जो कुछ लैंडमार्क हैं जो आपके पास Psychology के अंदर आए, जैसे 79 में आपके पास विलियम वुंट ने लिप्जिंग में आपके पास जो है वो लेबोरेटरी सेट की। 90 में एक बुक लिखी गई थी विलियम जेम्स के द्वारा, प्रिंसिपल ऑफ Psychology. 95 में फंक्शनलिज्म अप्रोच आपके पास आई। 1900 में आपके पास सिगमंड फ्रायड ने साइको एनालिसिस थ्योरी दी, ठीक है। 1904 में इवान पावलोव ने जो है नोबेल प्राइज जीता था for his work on a digestive system that lead to understanding of a principle of development of the रिस्पॉन्स, ठीक है। 1905 में इंटेलिजेंस टेस्ट डेवलप हुआ था बिन्नेट एंड सीमन के द्वारा। 12 में आपके पास गेस्टल साइकोलॉजिस्ट जर्मनी के अंदर आए थे, ठीक है। 16 में देखो सबसे पहली फर्स्ट साइकोलॉजिकल डिपार्टमेंट ओपन हुआ था कलकत्ता यूनिवर्सिटी में, ठीक है। 22 में psychology is include in the Indian Science Congress Association. तो बहुत कम टाइम है जो आपके पास पूछे जाते हैं, है ना। फिर 24 में जॉन बी वॉटसन ने पब्लिश की थी बिहेवियरिज्म बुक थी उनकी। 20 में एन एन सेन गुप्ता, राधा कमल मुखर्जी ने एक बुक पब्लिश की थी text book on social psychology, ठीक है। ये आप पढ़ लेना यहाँ से, जैसे ह्यूमनिस्ट है कार्ल रॉजर्स है, उन्होंने क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी आपके पास पब्लिश की। 1953 में B F Skinner publish science and human behaviour, strengthening the behaviour behaviourism as a major approach, ठीक है। ह्यूमनिस्ट साइकोलॉजिस्ट थे अब्राहिम मॉस्लो, उन्होंने पब्लिश की मोटिवेशन एंड पर्सनैलिटी, ठीक है। Bureau of psychology in is established at Allahabad 1954। बाकी नीचे आपके पास बहुत कम चांसेस यहाँ से आपके पास क्वेश्चन आए, लेकिन एक नज़र आप लगा लेना इसके ऊपर, है ना, ताकि यहाँ से क्वेश्चन आए तो आप गलत ना करो। फिर नेक्स्ट आता है इन मॉडर्न एरा, इंडिया की बात कर रहा है। Department of physiology at Calcutta University, I think spelling गलत हो गई, Psychology यहाँ पे होगा, है ना। Department of psychology at Calcutta University, first syllabus of experimental psychology was introduced and the first psychological laboratory set हुई थी फिफ्टीन में, और डिपार्टमेंट बना था सोलह के अंदर, ठीक है। Department of applied psychology is 1938। The beginning of modern experimental psychology at Calcutta University was greatly influenced by the Indian psychologist Doctor N N Sen Gupta, जो कि आपके पास यूएसए में ट्रेंड हुए थे, ठीक है, एक्सपेरिमेंटल ट्रेडिशन ऑफ वुंट, ठीक है। प्रोफेसर जी बोस आपके पास हो गए, was trained in Freudian psychoanalysis, another area which influenced the earlier development of psychology in India. Professor Bose आपके पास हो गए in India psychoanalytical association 1922, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो आपको पता होनी चाहिए, क्लियर। बाकी फील्ड है Psychology की, जैसे पॉलिटिकल साइंस में हो गया, एजुकेशन में हो गया, इकोनॉमिक्स में, म्यूजिक में, फिलोसफी आपके पास हो गई, computer science, medical science, law and criminology हो गई, मास कम्युनिकेशन हो गया, आर्किटेक्चर, इंजीनियरिंग हो गई, सोशोलॉजी। आप देखो Psychology का यूज हर तरफ होता है, क्योंकि Psychology का एम है ह्यूमन लाइफ को ईजी बनाना, यानी जितनी आपकी लाइफ अच्छी बनेगी वो आप उसका एम है। अब यहाँ पे जो आपने अभी तक देखा वो सारा हिस्ट्री थी, जैसे किसी भी चीज़ की हिस्ट्री स्टडी करते हैं ना, तो फर्स्ट चैप्टर होता है आपके पास व्हाट इज Psychology, Psychology क्या है और किस किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट साइकोलॉजिस्ट ने उसमें अपना एनरोलमेंट दी। अब वन बाय वन करके हम थोड़ा सा इनको और डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा मैं इसको प्रॉपर एक लाइन में सेट कर देता हूँ ना, ये प्रॉपर आ नहीं रहा है स्क्रीन के ऊपर, नहीं तो फिर थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट हम हमारे पास आते हैं method of enquiry of Psychology. किस तरीके से आप Psychology को समझते हो, किस तरीके से Psychology में इंक्वायरीज की जाती है। बहुत इजी है। देखो साइकोलॉजिकल इंक्वायरी के गोल क्या है, मैं यहाँ पे अब कम पढ़ूँगा, ज़्यादा आपको एक्सप्लेन ही करूँगा। इसका सबसे पहला गोल होता है प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करना। जैसे मैं आपके पास आ गया मान लीजिए, है ना, मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, तो मैं बोलूँगा डॉक्टर साहब मुझे बताइए मुझे गुस्सा क्यों आता है। तो पहले समझेगा कि आप क्या करते हो, है ना। देखो, the description require recording of particular behavior and describing it accurately so as to attain comprehensive understanding of the same. यानी मैं समझूँगा ना कि आपको गुस्सा क्यों आता है, मुझे गुस्सा क्यों आता है। हो सकता है जब कोई मेरे बारे में अच्छा ना बोले तभी मुझे गुस्सा आता हो। सेकंड स्टेप होता है उसकी प्रेडिक्शन करना। प्रेडिक्शन मतलब है कि सही प्रेडिक्शन करना। पहले तो मैंने समझ लिया कि आपको गुस्सा आ रहा है। अब सेकंड गोल होता है साइकोलॉजिकल इंक्वायरी का प्रेडिक्शन करना, यानी रिलेशन बिठाना कि किस बिहेवियर के साथ आपको गुस्सा आ रहा है। फिर मैं एक्सप्लेन करूँगा उसको कि आपको इसकी वजह से गुस्सा आ रहा है, तो अगर आप ये चीज़ नहीं करोगे तो आपको गुस्सा नहीं आएगा। तो मैं फोर्थ वे में आपको उसका कंट्रोल बताऊँगा, और अगर वो कंट्रोल सही होगी, जैसे बॉल दे देते हैं ना, एक ऐसे स्माइली वाली बॉल होती है, तो स्माइली वाली बॉल से क्या करते हैं आप अपने गुस्से को शांत कर सकते हो, दबाते हो स्माइली वाली बॉल को, है ना। तो हम क्या करते हैं उसमें, जैसे किस तरीके से उसको कम किया जाए, अपोजिट बिहेवियर को किस तरीके से एनहांस किया जाए, making a particular behaviour happen, है ना, ताकि वो चीज़ें ना हो आपके पास। और बाद में मैं आपसे थोड़े दिन के बाद पूछूँगा अगर आपको बेनिफिट हुआ तो मैं बाकी अपने पेशेंट के ऊपर भी या मेरे, अ, जो भी डॉक्टर होंगे वो सेम उसी चीज़ को दूसरों के ऊपर भी लगाएँगे कि ये सिस्टम सही है तो आप सभी भी इसी को फॉलो कीजिए, है ना। तो ये बहुत अच्छा एक तरीका होता है, तो इसीलिए साइंटिफिक इंक्वायरीज की जाती है, ठीक है। तो Psychology में भी इसी तरह गोल हो गया, ठीक है। तो गोल है सबसे पहले डिस्क्रिप्शन या डिस्क्राइब करना, prediction, explanation, control and application. ये आपके पास साइंटिफिक रिसर्च का एक मेथड होता है। सबसे पहले कॉन्सेप्चुलाइजिंग की जाती है प्रॉब्लम की, यानी प्रॉब्लम क्या है, एंगर, ठीक है। फिर डाटा कलेक्ट किया जाता है। डाटा जैसे आपके पास ऑब्जर्वेशनल मेथड हो गया, साइंटिफिक मेथड आपके पास हो गया, यानी डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हमारे पास होते हैं जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पे ऑब्जर्वेशंस कर सकते हैं, ठीक है, कि किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सही से चल रहा है, यानी मैं डाटा कलेक्ट करूँगा, ठीक है। डाटा आप सभी समझते हो, यानी कलेक्शन होती है। उस डाटा को कलेक्ट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट मेथड होते हैं, case study, observational method, experimental method.
फिर बाद में मैं कंक्लूजन ड्रॉ करूँगा, उसको मैं जैसे पाई चार्ट की फॉर्म में बना सकता हूँ, जैसे ग्राफ बना दिया, उसमें एक इंडेक्स बना दिया, है ना, या लाइन चार्ट की फॉर्म में आपके पास हो सकता है, किसी भी फॉर्म में हम ड्रॉ करेंगे। फिर लास्ट में हम देखेंगे कि जो हमने बात की थी, क्या वो हाइपोथीसिस जो हमने बनाई थी, को हाइपोथीसिस भी एक बार एग्जाम में पूछा गया है। हाइपोथीसिस हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, कहाँ पे, यहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं। जब भी साइंटिस्ट अपनी रिसर्च को पूरा कर लेते हैं, एक प्रॉपर टॉपिक सेट कर लेते हैं कि हमें इसके ऊपर स्टडी करनी है, तो एक टेंटेटिव आंसर बनाते हैं। वही क्या करते हैं आपके पास, टेंटेटिव आंसर ड्रॉ करते हैं। यही टेंटेटिव आंसर जो होता है वो हाइपोथेसिस कहलाती है। उसी हाइपोथेसिस को यानी उसी टेंटेटिव आंसर को प्रूव करने के लिए डाटा कलेक्ट किया जाता है, फिर एक कंक्लूजन ड्रॉ किया जाता है और लास्ट में चेक किया जाता है कि वो सही आया कि नहीं आया। अगर वो सही आ गया तो ठीक है, नहीं आया अगेन जो प्रॉब्लम आएगी उसको रिवाइज करेंगे, अगेन कॉन्सेप्चुअलाइज करेंगे और फिर से हम उसको सेम इसी स्टेप पे जो आगे को प्रोसीड कर देते हैं। तो देखो सेम ही है, है ना। फर्स्ट स्टेप है साइंटिफिक रिसर्च का, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, फिर आपके पास डाटा कलेक्ट किया जाता है, ओके, एंड उसके बाद एक कंक्लूजन ड्रॉ किया जाता है और बाद में फिर उसको रिवाइज किया जाता है। पाई चार्ट हो गए, बार डायग्राम हो गया, मीन, मोड, मीडियन, देखते हो ना एग्जाम में पूछा जाता है आपके पास। मीन यानी आपके पास एवरेज वैल्यू हो गई, है ना, मीडियन आपके पास मिडल टर्म होती है और मोड जो है आपके पास मैक्सिमम रिपीटेबल टर्म आपके पास हो गई। एक और टर्म आ जाती है कभी कभी range, that is the difference between minimum and highest observation, clear. अब डिफरेंट डिफरेंट मेथड है आपके पास साइकोलॉजिकल इंक्वायरी में डाटा कलेक्ट करना, जैसे ऑब्जर्वेशनल मेथड, सब काफी इंपॉर्टेंट टूल है आपके पास ये ऑब्जर्वेशनल मेथड, लेकिन सब्जेक्टिव है, ठीक है, पावरफुल मेथड है। इससे आप किसी के भी बिहेवियर को रिकॉर्ड कर सकते हो। जैसे मैंने मान लो आपको ऑब्जर्व करना है, ठीक है, तो एक क्या होता है वहां पे ऑब्जर्वर होता है और एक दूसरा जो है वो ऑब्जर्व करेगा। आप इसको डायरेक्टली जाके भी कर सकते हो, यानी आप डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन भी कर सकते हो, इनडायरेक्ट भी कर सकते हो। इनडायरेक्ट यानी आप फाइल्स वगैरह मंगवा लो, फाइल्स के बीच में क्या क्या चीज़ें आपके पास आ रही है। इसमें क्या बोलते हैं आपके पास, enable the research to study people and their behaviour, ठीक है, and can provide in depth information about the behaviour to be observed. काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके पास। वहीं पे डीमेरिट्स क्या है, काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, लेबर बहुत ज़्यादा लगती है इसमें, एंड पुअर मेथड होता है, इसमें हम कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को समझ सकते हैं। हो सकता है मुझे पता लग गया कि मुझे कोई ऑब्जर्व कर रहा है, तो मैं तो नकली बिहेवियर भी शो कर सकता हूँ वहां पे, है ना। बेस्ट मेथड होता है आपके पास एक्सपेरिमेंटल मेथड, जो हर एक साइंटिफिक इंक्वायरीज में किया जाता है।
क्योंकि इसमें आप काउज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को स्टडी करते हो, ठीक है, between two or more variable in control setting. तो जो आपके पास बेसिकली काउज इफेक्ट रिलेशनशिप है वो एक्सपेरिमेंटल मेथड में स्टडी होता है, बेस्ट मेथड है ये किसी भी चीज़ को स्टडी करने का, ठीक है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल आर मैनिपुलेटेड, ठीक है, जो इसमें दो टाइप के वेरिएबल होते हैं, एक होता है डिपेंडेंट, एक होता है इंडिपेंडेंट। जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है वो मैनिपुलेटेड होता है, देयर इफेक्ट जो होता है, जो उसका इफेक्ट आता है वो मेजर किया जाता है विद द हेल्प ऑफ, यानी on the dependent variable. Merit क्या है, काउज इफेक्ट रिलेशनशिप को आप अच्छे से समझ सकते हो and extraneous variable can be controlled. जो आपके पास एक्स्ट्रा वेरिएबल्स हैं उनको आप कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे क्या बोलते हैं आपके पास एक्सपेरिमेंटल बायास में भी affect authenticity of the experiment. जो आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो वो कंट्रोल कंडीशंस में होने चाहिए, ठीक है। कोरिलेशनल रिसर्च, कोरिलेशन का मतलब होता है जैसे मान लीजिए मेरे पास कोई दो वेरिएबल है एक्स एंड वाई, अगर मैं बोलता हूँ एक्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाई के, और एक मैं बोल सकता हूँ कि एक्स इनवर्सली प्रोपोर्शनल वाई के, यानी अगर एक्स इंक्रीज करता है तो वाई भी इंक्रीज करेगा, लेकिन यहाँ पे अगर एक्स इंक्रीज करता है तो वाई डिक्रीज करेगा। इसको ऐसे समझ लो कि आप पहले दस घंटे पढ़ते थे, ठीक है, तो आपके नंबर आ रहे थे टेन परसेंट, जब आप बीस घंटे पढ़ रहे हो तो आपके नंबर बीस परसेंट आ रहे हैं, इंक्रीज कर गया, यानी उसको बोलते हैं पॉजिटिव कोरिलेशन, ठीक है, पॉजिटिव रिलेशन होता है वो, यानी जब आपने पढ़ाई का टाइम बढ़ाया तो वो बढ़ गया, लेकिन जब आप क्या करोगे, पढ़ाई के टाइम को बढ़ा रहे हो लेकिन रिजल्ट कम आ रहा है, उसको बोलते हैं नेगेटिव रिलेशन, ठीक है। पॉजिटिव रिलेशन में वैल्यू पॉजिटिव रहती है, नेगेटिव रिलेशन में नेगेटिव आती है, और कभी-कभी कुछ जीरो रिलेशन भी होता है कि आपस में कोई भी रिलेशन नहीं बैठ रहा है, ठीक है। मेरिट क्या बोलती है, correlation help in the prediction between the given variables, ठीक है, नॉर्मल सी चीजें आपके पास। फिर आता है सर्वे। सर्वे इजी चीज है, जैसे क्वेश्चनरी हो गई, इंटरव्यू हो गया। इंटरव्यू भी दो टाइप के होते हैं, ओपन एंड हो सकता है, क्लोज एंड हो सकता है। जैसे नेताओं के जो इंटरव्यू होते हैं एक कम, बंद कमरे के अंदर, वो क्लोज एंडेड होते हैं, उसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो नेताओं को पता होता है कि हमसे क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा। पब्लिक में सबके सामने बिठा के अगर नॉर्मल जनता क्वेश्चन पूछेगी वो होते हैं ओपन एंडेड, यानी उसमें पता ही नहीं है उनको क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसीलिए वो कभी भी लोगों के सामने नहीं आते, क्योंकि उनको पता है कि वो उनके आंसर नहीं दे पाएंगे, है ना, या गलती से आ भी जाएं तो वो कभी भी उनके आंसर नहीं देते हैं, ठीक है। फिर केस स्टडी आती है। केस स्टडी बेसिकली यूज की जाती है in case of Depth study of particular case. अगर आपको बहुत डिटेल में किसी चीज़ को स्टडी करना है तो केस स्टडी का यूज़ किया जाता है। It employs multiple method for collecting information such as interview, observation, psychological test आपके पास हो गए, variety of response who, uh, in some way or the other might be associated with the case and can provide useful information. ठीक है, तो केस स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम टाइम केस स्टडी भी की जाती है। किसी भी चीज़ की डेप्थ स्टडी करनी हो तो केस स्टडी जो आपके पास बेस्ट मेथड होता है। तो इस सेकंड चैप्टर है आपके पास एनसीईआरटी की बुक्स में, जो कि मेथड ऑफ, और देखो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं ना, एक्सपेरिमेंटल मेथड से, हाइपोथेसिस से, ऑब्जर्वेशनल मेथड से, है ना, कौन सा बेस्ट, बेस्ट मेथड है आपके पास। और कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप तीन से चार बार रेगुलर टाइम में पूछा गया है। नेक्स्ट जो आपके पास आता है वो आता है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। देखो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy, तो ग्रोथ किस तरीके से होती है, ठीक है। तो देखो ग्रोथ हमने पढ़ा था, कल भी बताया था आपको कि ग्रोथ जो है सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटेटिव होती है, ठीक है। क्या होती है आपके पास क्वांटिटी, ये क्वालिटेटिव होती है। कैसे होती है आपके पास, क्वालिटेटिव होती है, और ये आपके पास क्वांटिटेटिव होती है। तो डेवलपमेंट क्या होती है, एक पैटर्न में चलती है, प्रिडिक्ट कर सकते हो आप, लेकिन लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होती है। Okay, it can be qualitative और क्वांटिटेटिव, ठीक है, दोनों वे में आपके पास चलती है। Growth refer to increase the size of the body और ऑफ ऑर्गेनिज्म, ठीक है। ग्रोथ जो है सिर्फ क्वांटिटेटिव होती है nature. Life span perspect of the development. Development एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, विच मीन दैट वो ऑल एज के साथ आपके पास बढ़ती रहती है। कहाँ से चलती है, देखो कॉन्सेप्शन टू ओल्ड एज, ये भी पी वाई क्यू है कि आपके पास डेवलपमेंट कहाँ से शुरू होती है। डेवलपमेंट में जैसे biological, cognitive, social, emotional, interlinked, हर एक टाइप की डेवलपमेंट जो है वो इंटरेक्ट करती है। Okay, development is multi directional होती है, डेवलपमेंट सिंगल डायरेक्शन में नहीं चलती, मल्टी डायरेक्शनल होती है। As some component of given, uh, dimension of the development में इंक्रीजेस वाइल अदर, क्योंकि देखो जैसे आपकी एज बढ़ती है ना तो आपकी स्पीड कम हो जाती है, लेकिन एक्सपीरियंस बढ़ता रहता है। डेवलपमेंट हाई प्लास्टिक होती है, ठीक है। Development influence by the historical conditions, various discipline like psychological, anthropology, sociology, uh, study developed and each try to provide answer to develop throughout the life span, ठीक है। तो कुछ बेसिक टर्म्स हैं आपके पास। यहाँ पे कुछ फैक्टर्स हैं जो आपकी डेवलपमेंट को इन्फ्लुएंस कर, जैसे जीनोटाइप और फिनोटाइप। जीनोटाइप यानी genetical factor and actually genetics material और अ पर्सन जेनेटिक हेरिडिटी। फिनोटाइप आपके पास होता है the way an individual genotype is express as a observable and a measurable character. They include physical traits like height, weight, psychological character just like a creativity, intelligence. तो दोनों ही हेरिडिटिकल फैक्टर हैं देखा जाए तो, ठीक है, जीनोटाइप और फिनोटाइप। यहीं पे आपके पास यूरे ब्रॉनफेनब्रेनर ने आपके पास एक थ्योरी दी थी जिसके तहत हम पता कर सकते हैं किस तरीके से पर्सन जो है वो दूसरों के साथ जुड़ता है, ठीक है। Microsystem, mesosystem, exosystem, macrosystem and chronosystem. ये डायग्राम से आप अच्छे समझ सकते हो। देखो अंदर इंडिविजुअल है, सबसे पहले आता है माइक्रोसिस्टम। माइक्रोसिस्टम में आपकी family, religion, neighbour, peer, school आते हैं, ठीक है। ये एक छोटा बैकग्राउंड है जो आपके पड़ोसी वगैरह तक हो सकते हैं, अभी आप ज़्यादा दूर नहीं गए हो। फिर आपके पास इसी समाज के साथ बाहर वाले समाज को जो जोड़ता है वो होता है मीजो सिस्टम, ठीक है। मीजो सिस्टम जोड़ता है एक्सोसिस्टम एंड माइक्रो सिस्टम को। यहाँ पे आप इनकी डेफिनेशन देख सकते हो, यानी माइक्रो सिस्टम होता है इमीडिएट एनवायरनमेंट, जो सडन है, आपके पड़ोसी हो सकते हैं जिनके साथ आप डायरेक्ट इंटरेक्ट करते हो, ठीक है। Mesosystem it represent the fact that what happen in ecosystem, यानी family is likely to impact other ecosystem, ठीक है। जो आप कर रहे हो ना, दूसरों के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। फिर आता है eco exosystem, it define as the social setting that a person may not experience first hand but still influence development. जैसे सोसाइटी में होता है ना कुछ रूल्स नॉर्म्स बने होते हैं, तो वो सोसाइटी आ गए, जैसे फ्रेंड आ गए, नेबर्स आ गए, वर्क प्लेस आ गया, कहते हैं ना बाहर निकलो दुनिया देखो तभी आपको पता लगेगा क्या है वहां पे, ओके। फिर आपके पास आता है मैक्रो सिस्टम, it include जिसमें आप रहते हो, आपका कल्चर हो गया। Macro system the sub culture, culture in which the micro system, meso system, exo system are embedded. जो माइक्रो सिस्टम में सारी चीजें आ जाए, जैसे आपके बिलीफ्स हो गए, ट्रेडिशन हो गए, आपका एटीट्यूड हो गया, आइडियोलॉजी आपके पास होगी, सारी चीजें। एंड साथ में चलता है क्रोनो यानी time system. It compare the event in which या in the individual course of life and socio historical situation which influence their development, ठीक है, जो हिस्टोरिकल फैक्टर है। तो ये पूरी थ्योरी आपके पास यहाँ पे दी गई है। जब भी कोई पर्सन डेवलप होता है पांच डेवलपमेंटल स्टेजेस से वो हमारे पास निकलता है। कौन कौन सी? फर्स्ट स्टेज होती है वहां पे इन्फेंसी, ठीक है, जीरो से दो साल के बीच में बच्चा पैदा हुआ, सिर्फ रिफ्लेक्सेस हैं उसके पास, जैसे वॉकिंग, येविंग, ब्लिंकिंग, है ना, वो जस्ट जैसे होता है ना पाँव के, जैसे कुरना बोलते हैं नॉर्मली, अभी वो अपनी आंखों को झपका सकता है, थोड़ी बहुत आवाज़ निकाल सकता है। जीरो से दो साल का बच्चा यही करेगा, ये चलना भी शुरू कर देता है, ठीक है, अपनी सेंसेस के साथ चीज़ों को सीख रहा है physically. Child can hear immediately, वो जल्दी सुन लेता है, आवाज़ होगी रोना शुरू कर देगा, है ना। कोग्निटिव में देखा जाए तो जीन पियाजे ने थ्योरी दी थी, believe that child are likely scientist, ठीक है, वो एक्टिवली एक्सप्लोर करना चाहता है वर्ल्ड को and gain understanding of the same. लेकिन ऑब्जेक्ट परमानेंस का जो कॉन्सेप्ट है वो हंड्रेड परसेंट डेवलप नहीं होता इस टाइम, तो लैक ऑफ ऑब्जेक्ट परमानेंस, कोई चीज़ उसके सामने से चली जाए ना तो उसके पता नहीं लगेगा कि वो है उसके सामने।
Socio emotional development, the prefer family faces, scare of stranger, से बच्चा अपने फैमिली वालों के साथ ही रहना चाहता है, या कोई केयर गिवन हो गया, गिवर्स हो गए, उनके साथ वो रहना चाहता है, कोई भी हो, नो मैटर उसकी मदर है फादर है, जो उसके साथ रेगुलर रहेगा, वो सिर्फ उन्हीं के साथ रहना चाहता है, ठीक है। फिर आपके पास आती है चाइल्डहुड, ठीक है, सेकंड स्टेज है, तो ये थोड़ा लंबा आ जाता है, लेटर चाइल्डहुड, चाइल्डहुड एज हो गई है ना, प्री चाइल्डहुड एज हो गई, यानी स्कूल एज हो गई, प्री स्कूल एज आपके पास हो गई, तो लेटर चाइल्डहुड तक जाती है, तो दो से लेकर बारह साल तक। इसमें सेफेलोकॉडल एंड प्रॉक्सिमल सीक्वेंस डेवलप होता है, कल पढ़े थे, कल की वीडियो जिन्होंने नहीं देखी है वो जाके इनको चेक कर सकते हैं, वहाँ पे करवा दिया सेफेलोकॉडल सीक्वेंस क्या होता है, प्रॉक्सिमोडिस्टल क्या होता है ना, सेफेलोकॉडल हेड टू टू हो गया, प्रॉक्सिमोडल आपके पास centre of the body to outer part of the body. Brain and head grow more rapidly than any part of the body. During middle and later childhood an increase in weight is due to increase in the size of skeleton and muscular system, ठीक है। कोग्निटिव डेवलपमेंट की भी बात की जाए तो ऑब्जेक्ट परमानेंस प्रॉपरली डेवलप हो जाती है। Language development is one of the hallmark of the period, ठीक है, नोन एज सिंबॉलिक थिंकिंग। तो सिंबॉलिक थिंकिंग भी आपके पास जो चाइल्डहुड एज होती है उसमें क्या हो जाती है, डेवलप हो जाती है। Okay, key concept of this period is animism. बच्चा समझ नहीं पाता चीज़ों को, लिविंग नॉन लिविंग थिंग्स में डिफरेंस नहीं कर पाता। ईगोसेंट्रिज्म है, अपने ही बारे में सोचता है। सोशो इमोशनल की बात की जाए तो क्रूशियल डायमेंशन होता है, जैसे सेल्फ, जेंडर, मॉरल डेवलपमेंट के बारे में। Parent and the socialization process help forming the self image of the child. फिर अडोलसेंट एज आती है, सॉरी अडोलसेंस एज आती है बारह से उन्नीस साल के बीच में, ठीक है, बच्चा बड़ा हो रहा है, सेक्सुअल करैक्टर उसके अंदर हो रहे हैं, क्योंकि हॉर्मोन्स वहाँ पे डेवलप हो रहे हैं, ठीक है, बच्चा बड़ा हो रहा है, जिसे चेहरे के ऊपर बाल आना शुरू हो जाएँगे, उसकी वॉइस चेंज हो जाएगी, जो बॉडी की ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा फास्ट आपके पास हो जाती है, ठीक है। तो नॉर्मल चीज़ें हैं आपके पास। गर्ल्स जो है उनकी बॉडी में चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं, बॉयज़ की बॉडीज़ में चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। कोग्निटिव की बात की जाए तो बच्चा जो है सिस्टमेटिक प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल सीखना शुरू करता है, identifying possible course of the action, understand the cause, seeking solution accordingly, ठीक है। जीन पियाजे के अकॉर्डिंग इसको बोलते हैं हाइपोथेटिकली डिडक्टिव रीजनिंग, ठीक है, हाइपोथेटिकली डिडक्टिव रीजनिंग डेवलप हो जाती है। सोशो की बात की जाए तो as per David Libeskind, egocentrism prevailed during adolescence in the following manner, जैसे पर्सनल फेव, इमेजिनरी ऑडियंस आपके पास हो गई, ठीक है, identify forming also take place during the stage. तो कुछ टर्म्स होती है आपके पास, ठीक है। देखो इस टाइम में feel that nobody can understand their feelings, आप अपनी फीलिंग्स को नहीं समझ पाएँगे, है ना, क्योंकि स्टेज ही ऐसी है। फिर बड़े हो जाते हैं तो अडल्टहुड आती है, बीस से लेकर जितनी भी आगे वाली एज आपके पास है, फिजिकली प्रॉपर गेन हो चुके हैं, है ना, आपके जैसे येलोइंग ऑफ टीथ हो गया, weight gaining etcetera etcetera terms इसमें ऐड की गई है, ठीक है। Cognitive ability decline during adulthood, a memory decline is more in task involving long term memory rather than a short term memory. अब देखो कि जब आप स्कूल में होते थे तो आपको चीज़ें जल्दी याद हो जाती थी as compare to now. Social emotional, जैसे marriage bring it own set of concern like number of child, availability of the resources, a lot of adjustment have to made in the marriage, ठीक है, जस्ट लाइक अ डिसलाइक प्रेफरेंस आपके पास होगी, becoming a parents, death of spouse in adulthood. तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इफेक्ट जो है पर्सन को शो होते हैं। ओल्ड एज जो कि साठ के बाद आपके पास आती हैं, आपके हो सकता है हेयर लॉस हो सकते हैं, दिखने में कमी आ सकती है, बॉडी वीक हो जाती है, है ना। Greater memory decline is witness in old age as task which involve long term memory, भूल जाते हैं चीज़ों को, बीमार रहना शुरू करते हैं, क्रॉनिकल इलनेस जो है वो शुरू हो जाती है, ठीक है। तो ये आपके पास हर एक स्टेज का थोड़ा थोड़ा डाटा यहाँ पे अवेलेबल है, तो आई होप ये आपके लिए हेल्पफुल होगा एग्जाम में। फिर काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके पास आता है ह्यूमन मेमोरी, किस तरीके से ह्यूमन की जो मेमोरी है वो वर्क करती है, ठीक है। देखो ह्यूमन मेमोरी में तीन टर्म आती है, encoding, storage and retrieval. Encoding होता है जिसमें आप, ये फर्स्ट स्टेप है, जिसमें आप with the help of eye, अपनी सेंसेशन के थ्रू चीज़ों को समझ के अपने ब्रेन के अंदर लेके जाते हो। सेकंड होता है उसको ब्रेन के अंदर स्टोर करना है। और थर्ड होता है कि जब मैं आपसे कोई क्वेश्चन पूछूं तो आपको रिट्रीवल यानी जो मैंने पूछा गया आपसे रिकॉल करना है वापस, नहीं कर पाते हो इसका मतलब वो चीज़ वहां पे स्टोर नहीं हुई है। तो इसी को पूरी सिस्टम को जो स्टोरेज सिस्टम है, क्योंकि मेमोरी तो स्टोरेज का है मेन, तो उसके एक मॉडल आया था अकिंशन एंड जो शिफरिन थे उन्होंने आपके पास फर्स्ट मॉडल दिया, जिसको बोलते हैं स्टेज मॉडल ऑफ मेमोरी। इन्होंने क्या बोला, सबसे पहले इंफॉर्मेशन आएगी वो सेंसरी मेमोरी के अंदर जाएगी, जिसमें आइकॉनिक, इकोहिक यानी साइट, साउंड के थ्रू आप चीज़ों को सीखोगे, है ना। इसकी कैपेसिटी बहुत लार्ज होती है, लेकिन सिर्फ लेस देन वन सेकेंड तक चीज़ों को याद रख सकती है, ठीक है, जो सेंसरी मेमोरी होती है। फिर with the help of attention आप उसको सेकंड स्टेज में भेजते हो शॉर्ट टर्म मेमोरी के अंदर, शॉर्ट टर्म मेमोरी के अंदर, ठीक है। इसकी कैपेसिटी बहुत कम है, लेकिन ये चीज़ों को 30 सेकंड से कम तक ही याद रख सकता है, लेस देन 30 सेकंड। लेकिन अगर आप बहुत अच्छी से चीज़ों को समझते हो, इलेबोरेटिव रिहर्सल्स करते हो, यानी चीज़ों को एक्सप्लेन करते हो, तो वो चली जाती है लॉन्ग टर्म मेमोरी के अंदर, जो कि स्टोर, जो स्टोरेज है उसकी वो अनलिमिटेड है, कैपेसिटी अनलिमिटेड है और अनलिमिटेड टाइम तक वो उसको याद करके रख सकती है, ठीक है। पूछते हैं आपके पास एग्जाम में, यही यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने, ठीक है।
तो आ गया जिससे मेंटेनिंग रिहर्सल्स, इलेबोरेटिव रिहर्सल्स, किस तरीके से आप चीज़ों को समझ सकते हो, है ना। तो मैंने बता दिया चीज़ों में अच्छे से पढ़ोगे, एक्सप्लेन करोगे चीज़ों को तो वो अच्छे से आ जाती है। लॉन्ग टर्म मेमोरी को फर्दर और क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जैसे declarative memory and procedural memory, ठीक है। जो डिक्लेरेटिव मेमोरी है आपके पास, डिक्लेयर चीज़ें जो फिक्स है, जो चेंज नहीं होती, जैसे आपकी डेट ऑफ बर्थ, भारत कब आज़ाद हुआ, वो डिक्लेरेटिव मेमोरी का पार्ट है, ठीक है। जैसे नेम, डेट्स, फैक्ट्स, वो फिक्स है सारे। लेकिन प्रोसीडरल मेमोरी तो एक स्किल बेस्ड, जैसे कार बाइक कैसे चलानी है, ठीक है, बेक केक को कैसे बनाना है, वो सारे प्रोसीडरल मेमोरी यानी प्रोसीजर के साथ आप सीखोगे उसको, ठीक है। लेकिन फर्दर आपके पास एक और साइंटिस्ट टुलविन, टुलविन ने डिक्लेरेटिव मेमोरी को डिवाइड कर दिया दो फॉर्म के अंदर, एपिसोडिक मेमोरी एंड सिंपली। देखो एपिसोड होता है बायोलॉजिकल एक्सपीरियंस, ठीक है, बायोलॉजिकल एक्सपीरियंस जो आपके बायोग्राफिकल डिटेल्स ऑफ लाइफ है, जैसे आपकी first marriage anniversary, first birthday party with friends, वो एक ऐसी चीज़ है ना, वो इमोशनल एक्सपीरियंस है, वो कोई और नहीं बता सकता, वो आपके अपने अलग होते हैं, तो वो फिक्स है, तो वो एपिसोडिक मेमोरी के अंदर आते हैं जो डिक्लेरेटिव का पार्ट है। फिर आता है सिस्टमैटिक। सिस्टमैटिक में एक सिस्टम के साथ, जैसे मैथमेटिकल के स्किल हो गए, है ना, define as the memory of great general awareness and knowledge, all concept, idea, rule of logic, storage, वो सारे के सारे सिस्टमेटिक मेमोरी का पार्ट है। कंफ्यूज नहीं होना है, जो सिस्टमेटिक मेमोरी है एंड प्रोसीडरल मेमोरी है। प्रोसीडरल स्किल बेस्ड होती है, जो आप करके चीज़ों को सीखते हो, है ना। सेमेट, सेमेटिक में भी सेम ही है, लेकिन उसमें बात आ रही है आपके पास जो डिक्लेयर चीज़ें हैं, जैसे लॉजिक डिक्लेयर है पहले से, है ना, लेकिन बस आपको उसको सीखना है कि उस लॉजिक को किस तरीके से वहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं और आप उसको वहाँ से अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पे इसको पढ़ने की वैसे जरूरत नहीं है, nature and cause of forgetting, किस तरीके से आप चीज़ों को भूल सकते हो। अगर आप बहुत लंबे टाइम तक दूर रहते हो उस चीज़ से, आप उसको मेमोराइज नहीं करते हो, रिकॉल नहीं करते हो, तो आप उन चीज़ों को भूल जाते हो, है ना। अगर आप उनको आपने अच्छे से समझा नहीं होगा तो भी आप भूल जाओगे। क्लियर। जैसे यहाँ पे एक टर्म आपके पास आती है हरमन इविनहोंग, एक बार एग्जाम में पूछा भी गया था आपके पास, ठीक है। यहाँ पे एक पर्सन है आपके पास, Hermann Ebbinghaus came up with the theory of forgetting, as per which rate of forgetting is maximum at the first nine hour. पहले जब आप किसी चीज को पढ़ते हो ना, तो अगर पहले नौ घंटे में आप भूल गए तो भूल जाओगे, particular during the first hour. After that the forgetting rate slow and not much is forgotten even after many days. अगर काफी दिन तक किसी चीज को याद रखते हो तो मोस्टली चांस है कि वो ज्यादा टाइम तक आपके पास रहेगा। फिर ट्रेस थ्योरी आपके पास ऑफ फॉरगेटिंग के लिए सेम है, ठीक है। इंटरफेरेंस हो गया, किसी चीज के बीच में ज्यादा गैप अगर आपके पास रहे, है ना, प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस, क्लियर, एक ही चीज़ें हैं सारी की सारी आपके पास, ठीक है। रिट्रो टाइप इंटरफेरेंस हो गया। किस तरीके से आप मेमोरी को एनहांस कर सकते हो, तो देखो या तो आप निमोनियंस बना दो, जैसे ट्रिक बनाते हैं ना, विवग्योर आपके पास हो गया, निमोनियंस है, ओके। तो आप जैसे शॉर्ट ट्रिक्स बनाते हो, स्कूल्स में बनाए होंगे आपने, तो जब भी आप किन्हीं के लिए शॉर्ट ट्रिक्स बनाते हो, कीवर्ड्स का आप यूज़ करते हो, ओके। जैसे चूकिंग, चूकिंग मेथड होता है शॉर्ट टर्म मेमोरी को इंक्रीज करने के लिए, जिसमें आप चीज़ों को तोड़ तोड़ के याद करते हो। जैसे मान लीजिए मेरे पास है one nine four seven, one nine five zero and two double zero four. तो आप याद करें उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ, पचास में संविधान बन के तैयार हो गया, दो हज़ार चार में आपके पास जो है भूकंप आ गया कहीं पे, तो आप चीज़ों को ब्रेक करके याद कर सकते हो। फर्स्ट लेटर टेक्निक जैसे बिवग्योर आपके पास हो गया, डीप लेवल प्रोसेस, ठीक है, क्रैक एंड जो लॉक हर्ट थे इन्होंने आपके पास एक टर्म दी थी कि अगर आप किसी चीज़ को अच्छे से पढ़ते हो तो वो आपको प्रॉपरली याद रहते हैं। Give one self retrieval clue, जैसे मान लो कोई चीज़ आपको याद करनी है तो आपको क्लू दे देंगे छोटे छोटे, तो उन क्लूज का हेल्प करके आप जो है क्या कर सकते हो, उन चीज़ों को समझ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट टर्म हमारे पास आती है मोटिवेशन से रिगार्डिंग। मोटिवेशन पर्सन के लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मोटिवेशन शुरू होती है नीड से। नीड जो है एक ड्राइव फोर्स होती है जो हमें अरसल की तरफ लेके चलती है, जो कि हमारा गोल डायरेक्टिंग बिहेवियर बनाती है, जिसे हम अचीवमेंट लेते हैं। जब अचीवमेंट मिल जाती है तो हमारा जो अरसल है, यानी किसी चीज़ को करने की जो पावर है या उसकी तरफ जो मोटिवेशन कम हो जाता है, तो फिर से हम किसी चीज़ की ज़रूरत बनाते हैं और फिर से उसी साइकिल को हम रिपीट करते हैं। यही बार बार आपके पास चला रहता है। और need is defined as lack of some necessity. बोलते हैं नेसेसिटी इज द या नेसेसरी इज द, एक कहावत है, मुझे प्रॉपरली याद नहीं आ रही है, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, है ना। Necessity is the key of invention, कुछ इसी तरीके से, है ना। Necessity is the invention of या की ऑफ इन्वेंशन, कुछ इसी तरह से एक आपके पास आती है, ठीक है। अब मोटिवेशन कितने टाइप के होते हैं, देखो बायोलॉजिकल हो सकता है, यानी हार्मोन बेस्ड हो सकता है, न्यूरोट्रांसमीटर हो सकता है, ब्रेन स्ट्रक्चर के बेसिस के ऊपर हो सकता है, हंगर, भूख किसी को लगती है, प्यास किसी को लगती है, सेक्स हो गया। सेक्स जो है माना जाता है सबसे पावरफुल ड्राइव है case of animal and human being, ठीक है। फिर साइकोसोशल हो गया आपके पास, जैसे need of affinitions, need of power. Affination देखो आपने देखा होगा नेता वगैरह के कुर्सी के ऊपर बैठ जाए ना, शुरू में तो ऐसा ही बोलते हैं कि हम एक ही बार बनेंगे, फिर वो उनका ऐसा है कि उनको चाहे दस बार बना दो चाहे बीस बार बना दो, वो नहीं उठना चाहते। क्यों? क्योंकि उनको कहते हैं ना कि शेर में के मुंह में एक बार खून लग गया तब वो जंगली बन जाता है। वही चीज़ है कि एक बार पावर का स्वाद जिसने चख लिया ना, उसको नहीं छोड़ना चाहता। Seeking other human being and wanting to develop a close relationship with them in a term affinitions, ठीक है। नीड ऑफ पावर, पावर से कौन पीछे रहना, नीड ऑफ अचीवमेंट्स, इनको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, है ना। क्यूरियोसिटी एंड एक्सप्लोरेशन हो गया, तो ये सारे के सारे कारण है मोटिवेशन के, है ना। इसी के बेसिस के ऊपर मास्लो ने अपनी थ्योरी दी थी, ठीक है, मास्लो हायरार्की ऑफ नीड। तो फर्स्ट जो स्टेज आती है वो है आपके पास फिजियोलॉजिकल, फूड, वाटर, ठीक है, वार्मथ, रेस्ट, यानी आपको अपनी बेसिक नीड्स को पूरा करना जो सर्वाइवल के लिए ज़रूरी हो। सेकंड आती है सेफ्टी नीड, सिक्योरिटी, जैसे मान लो जॉब लग गई है ना, तो जॉब से सारी चीज़ें आ जाएगी, लेकिन वही जॉब अगर गवर्नमेंट हो तो सेफ्टी भी होती है, अगर कल को जॉब नहीं भी होगी तो पेंशन तो होगी ही होगी, है ना। जब आपको अच्छी जॉब लग जाती है तो उसके बाद आप मूव करते हो बेसिकली साइकोलॉजिकल नीड की तरफ, बिलोंगिंगनेस एंड लव नीड, यानी इंटीमेट रिलेशन एंड फ्रेंड्स, आप अच्छे यानी लव की तरफ चलते हो। फिर आप मूव करते हो एस्टीम नीड की तरफ, सेल्फ एस्टीम आपको बताया था, हु आर यू, कौन हो आप, अपने बारे में समझते हो, है ना। और लास्ट में आता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, ठीक है, यानी self realisation, achieve one's full potential including creative activity, यानी अपनी जो नीड्स हैं, जो आपकी, अ, अपने एम्स थे, आप उनकी तरफ क्या करते हो, मूव करते हो, ठीक है। तो छोटी सी थ्योरी थी मास्लो की आपके पास। फ्रस्ट्रेशन अग्रेशन हाइपोथेसिस आता है एग्जाम में। फ्रस्ट्रेशन क्या बोलती है कि फ्रस्ट्रेशन से यानी, अ, अग्रेशन आता है, अग्रेशन जो है वो मारा मारी कर सकते हैं, ठीक है। तो डोलार्ड एंड मिलर ने दी थी आपके पास फ्रस्ट्रेशन अग्रेशन हाइपोथेसिस, ठीक है। एनवायरमेंटल फैक्टर भी फ्रस्ट्रेशन का कारण हो सकता है, पर्सनल फैक्टर भी हो सकता है, ठीक है। और कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, जब दो चीजों के बीच में आप फंस जाते हो कि किसको सिलेक्ट करूं, ठीक है, उसको बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट। बाकी अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट हो गया, दो चीजें आपके पास, आप दोनों को लेना चाहते हो लेकिन आपको बोल दिया कि आप सिर्फ एक को ही ले सकते हो, उसको बोलते हैं अप्रोच अप्रोच, यानी दोनों को अप्रोच करना चाहते हो आप, दोनों पॉजिटिव है आपके लिए, है ना, ठीक है। फिर जैसे अवॉइडेंस अवॉइडेंस हो गया, इन दोनों को में से आप किसी को भी नहीं लेना चाहते, लेकिन फिर भी चॉइस दे दी है कि आपको एक तो लेना पड़ेगा, कंपलसरी है, ठीक है। और एक होता है फिर आपके पास अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है, it arises from being attracted and repel by the same goal, ठीक है। जैसे a person want to lose weight but a reluctance to follow the diet, यानी आप वेट तो लॉस करना चाहते हो लेकिन आप डाइट फॉलो नहीं करना चाहते, तो सीधी सी बात है खाना भी खाते रहोगे तो मोटे तो हो जाओगे फिर से, है ना। तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थे जो आपके पास यहाँ पे मेन है, ठीक है। बाकी इमोशंस हैं तो आप यहाँ से पढ़ सकते हो इमोशंस को, anger, fear, surprise, disgust, surprise, joy, ये डिफरेंट टाइप के इमोशंस हैं, ठीक है। साइकोलॉजिकली जो इमोशन होते हैं माइंड से रिगार्डिंग किस तरह से कौन से थैलेमस, कॉर्टेक्स, हाइपोथैलेमस हमारे पास हो गया, लिम्बिस हो गया, ठीक है।
Theory of motivation, James Lange theory है, कैनन वर्ड थ्योरी आपके पास, या आपके पास Schachter Singer theory of motivation, ठीक है। जो जेम लैंग थ्योरी है ये रिप्रेजेंट करती है आपके पास the stimulus leads to arousal and the arousal lead to emotion. Okay, Cannon theory बोलते हैं stimulus lead to both arousal and emotion at the same time, ठीक है। इनको आप यहाँ से कवर अप कर लेना। तो आई थिंक इतना काफ़ी है आपके लिए। इसके बाद कुछ भी नहीं है आपके पास इस फाइल में। देखो इंटेलिजेंस क्या होती है, एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड टेस्ट क्या होता है, है ना, वैल्यूज है, केस स्टडी क्या होती है। बहुत से आ, कल हम इसको पढ़ भी चुके थे अगर आप देखते तो। जैसे विस्लर टेस्ट है आपके पास, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट है। गार्डनर एंड स्टर्नबर्ग थे आपके पास, उनका आ गया। यूनिफैक्टर थ्योरी अल्फ्रेड बिनेट ने दी है, टू फैक्टर थ्योरी चार्ल्स स्पीयरमैन ने, कल पढ़ लिए हैं सारे। लुइस थर्स्टन ने प्राइमरी मेंटल एबिलिटी थ्योरी दी है, या ग्रुप फैक्टर थ्योरी। और यहाँ पे डिटेल में देखो, verbal comprehension, numerical abilities, spatial relationship, हर एक चीज़ है। Hierarchical model of intelligence, structure of JP Guilford, और डिटेल में लिखा भी गया है यहाँ पे, है ना। हॉगबर्ट गार्डनर की इंटेलिजेंस थ्योरी आपके पास हो गई, ठीक है। Triarchic theory of Robert Sternberg है। जितनी भी थ्योरी कल हमने पढ़ी थी ना, उनकी सारी चीज़ें आपके पास है यहाँ पे, क्लियर। इसके बाद जो इसमें नेक्स्ट टर्म आपके पास आती है, किस तरीके से आप मेजर कर सकते हो, ठीक है, जैसे correlation of intelligence and assessment of intelligence, जैसे 1905 में अल्फ्रेड बिनेट एंड सीमंस ने फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट किया। 8 में मेंटल एज का कॉन्सेप्ट आपके पास आया, ठीक है। 1912 में विलियम स्टर्न जर्मन साइकोलॉजिस्ट थे, कॉन्सेप्ट ऑफ आईक्यू उन्होंने दिया, क्लियर। तो सारी टर्म्स है आपके पास, पढ़ लिए पहले ही। सेल्फ एंड पर्सनैलिटी, ये भी कल हमने स्टडी किया था कि सेल्फ क्या होता है, आपका अपने बारे में विचार, ठीक है, जिसमें आपके पास सेल्फ, फिर आपके पास पर्सनल आइडेंटिटी, सोशल सेल्फ और सेल्फ डेफिनेशन थी ना, जो 130 टर्म्स कल आपको दी थी, ठीक है। सेल्फ को एज ए सब्जेक्ट भी आप एज्यूम करते हो और एज ए ऑब्जेक्ट भी हम एज्यूम करते हैं, है ना। ये डेफिनेशन से सेल्फ कॉन्सेप्ट हो गया, सेल्फ एस्टीम हो गया, सेल्फ एफिशिएंसी, कल आपको बता दी थी, मैंने कहा था डेफिनेशन आप खुद पढ़ सकते हो। सेल्फ कॉन्सेप्ट आपके अपने बारे में विचार, सेल्फ एस्टीम आपकी जजमेंट आपके लिए, the value judgement of person about himself और हर सेल्फ, सेल्फ एफिशिएंसी जो आप चीज़ों को कर सकते हो किस तरीके से कंट्रोल मैनर में, और आप खुद को कंट्रोल भी कर सकते हो। खुद को कंट्रोल करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट पार्ट होते हैं जो सेल्फ रेगुलेशन के अंडर आते हैं, ठीक है। यानी technique to control self control, जैसे observation the behaviour, self instruction and self reinforcement, यानी आप अपने बिहेवियर को कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो सेल्फ रेगुलेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको अपनी लाइफ में अगर सक्सेसफुल होना है तो सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए, ठीक है। कल्चर एंड सेल्फ की बात की जाए तो इंडियन के according shifting nature of boundaries between self and the other, ठीक है, डज नॉट क्लियर डाई डाइकोटोमाइज, ठीक है। कलेक्टिव कल्चर होता है इंडिया के अंदर, लेकिन वहीं पे वेस्टर्न में देखा जाए बाउंड्रीज रिलेटिवली फिक्स्ड, ठीक है, अपने काम से काम रखते हैं, दूसरों में ज़्यादा किसी दूसरे को काम में ताका झांकी नहीं करते, और इंडिविजुअलिस्ट कल्चर है उनका जो वेस्टर्न है, ठीक है। पर्सनैलिटी लेटिन वर्ड है आपके, जिसका मतलब होता है मास्क। रोमन थिएटर में मास्क का यूज किया जाता था अपने फेस को चेंज करने के लिए, ओके। तो यहाँ पे कुछ अप्रोचेस है, हिपोक्रेटस ग्रीक फिजिशियन आपके पास हो गए, उनकी क्या अप्रोच थी। शेल्डन ने देखो एंडोमॉर्फिक, मीजोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक कल पढ़ लिए थे, है ना। और यहाँ पे पूरा डिटेल है, एंडो, फैट, सॉफ्ट और राउंड टाइप के होते हैं, रिलैक्स रहते हैं, सोशलेबल होते हैं, मीजोमॉर्फिक स्ट्रॉन्ग मस्कुलर होते हैं, ठीक है। तो एक्टोमॉर्फिक पतले होते हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा आर्टिस्ट होते हैं। फिर कार्ल जंग आपके पास आ गए, इंट्रोवर्ट एंड एक्सट्रोवर्ट टाइप की आ गई। इंट्रोवर्ट जो खुद में रहते हैं, एक्सट्रोवर्ट जो सोशलेबल बिहेवियर को शो करते हैं, ठीक है। फ्रिडमैन एंड रोजरमन, तो टाइप ए टाइप बी दिया था उन्होंने, फिर बाद में टाइप सी भी आ गया और फिर बाद में टाइप डी भी आ गया। टाइप ए थे जो बहुत ज़्यादा हाईली मोटिवेट रहते हैं, तो हाइपरटेंशन, क्रॉनिकल डिजीजेस के साथ जूझेंगे। टाइप बी जो है बेसिकली इसका अपोजिट हो जाता है, जो लो मोटिवेट होते हैं। टाइप सी जिनको कैंसर है और टाइप सी जो आपके पास है डिप्रेशन के साथ जूझ रहे हैं, ठीक है। अल्पॉट, गार्डन अल्पॉट की थी आपके पास, ट्रेड थ्योरी थी, जैसे कार्डिनल ट्रेड, सेंट्रल ट्रेड आपके पास हो गया, ठीक है, सेकेंडरी ट्रेड आपके पास हो गया, ठीक है। तो बेसिकली हाई जनरलाइज्ड डिस्पोजिशन की बात करें, जैसे महात्मा गांधी, महात्मा गांधी नॉन वायलेंस को मानते थे, यानी जो अपने रूल के ऊपर फिक्स हो। सेंट्रल में थोड़ा कम जनरलाइज्ड डिस्पोजिशन होगी, जैसे मान लो आपका फेवरेट फ्रूट मैंगो है, बाकी भी आप खा लेते हो, है ना। और सेकेंडरी ट्रेड में आप जो है लीस्ट जनरलाइज्ड करेक्टर जो है वो शो होता है, ठीक है। रेमंड कैडल ने 16 पी एफ टेस्ट आपके पास दिया, ठीक है। आइजेक की आगे जिसमें उन्होंने न्यूरोटिज्म एंड यानी न्यूरोटिज्म एंड एक्सट्रोवर्जन, ठीक है, इंट्रोवर्जन भी उन्होंने आपके पास टर्म दी थी, ठीक है। साइकोडायनेमिक अप्रोच है सिगमंड फ्राइड की, कल पढ़ लिया था हमने। Consciousness, pre consciousness, unconsciousness. Unconsciousness यानी mental activity that people are aware of, ठीक है, नॉट अवेयर होना चाहिए यहाँ पे। कॉन्शियसनेस हो गया चेतन मन, यानी thought, feeling and action which people are aware, ठीक है। प्री कॉन्शियस होता है जिसमें आप जान सकते हो लेकिन आप उसको क्लोज जाना पड़ोगे। Mental activity that people are not aware of, ठीक है, आप अनकॉन्शियस में उसके बारे में अवेयर नहीं होते, आपको नहीं पता वो क्यों हो रहा है, ठीक है। और इसी में उन्होंने अपनी थ्योरी दी थी, id ego super ego, psycho analysis theory थी, ओके। बाकी यहाँ से आप पढ़ सकते हो प्रॉपरली, ठीक है। कॉन्शियसनेस क्या होता है, अनकॉन्शियस क्या आपके पास क्या होता है, ठीक है। और साइको एनालिसिस थ्योरी आई थी इसमें इड ईगो सुपर ईगो, तो पढ़ लिया है id ego and super ego. देखो इड में एक टर्म है, देखो लिबिडो, ठीक है, लिबिडो हो गया, थैनाटोस हो गया। लिबिडो बेसिकली आपके पास रिप्रेजेंट करता है लाइफ इंस्टिंक्ट को, ओके, डेथ इंस्टिंक्ट और थैनाटोस, थैनाटोस तो डेथ इंस्टिंक्ट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो प्लेजर प्रिंसिपल होता है। ईगो जो है वो रियलिटी प्रिंसिपल है और सुपर ईगो जो आपके पास है मॉरलिटी प्रिंसिपल है। बाकी पूरी तरह से यहाँ पे चीज़ें रिप्रेजेंट है। और बाद में आता है डिफेंस मैकेनिज्म जो कि ईगो को सेटिस्फाई करता है, ठीक है, जैसे रिप्रेशन, एंग्जाइटी प्रोबिंग बिहेवियर यहाँ पे होता है, projection, people attribute their own traits to other, denial, a person totally refuse to uh, accept the reality, reaction formation, a person defends again an anxiety by adopting behaviorist opposite to his or a true feeling. और rationalize होता है अनवांटेड या unreasonable feeling. A person try to make unreasonable feeling और behavior seems reasonable and acceptable, ठीक है, डायरेक्ट टर्म्स हैं ये सारी, ठीक है। बाकी इसके बाद इन्होंने साइकोसेक्सुअल स्टेजेस दी थी, पाँच स्टेजेस थी, ठीक है, जिसमें आपके पास जैसे ओरल स्टेज हो गई, थैलिक स्टेज आपके पास हो गई। तो यहाँ पे दो कॉम्प्लेक्सेस है, ऑडिपस एंड इलेक्ट्रा, ये कल हमने पढ़ लिए थे आपके पास, ठीक है। ऑडिपस एंड जो आपके पास कौन से थे इनके, आई थिंक यहाँ पे स्टेजेस रिप्रेजेंट नहीं है, ठीक है, पढ़ लेना, पाँच स्टेजेस थी आपके पास इनकी। रिसोल्यूशन ऑफ कॉम्प्लेक्सेस देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो। बाद में बहुत सारे टर्म्स आई क्योंकि इन्होंने सारी चीज़ें सेक्सुअल टर्म्स के ऊपर रिप्रेजेंट की जो कि सही नहीं होता। फिर कार्ल जंग ने अपने विचार दिए, ठीक है, कार्ल हॉर्न आपके पास आए, अल्फ्रेड एडलर आपके पास है, इरिच फ्रोमेन आपके पास आए, एरिक एरिक्सन आपके पास आए, ठीक है। तो इन्होंने जो भी आपके पास थ्योरी दी गई थी उनमें थोड़े थोड़े चेंजेस कर दिए। और किस तरीके से आप असेसमेंट कर सकते हो, देखो टेस्ट है आपके पास, सेल्फ रिपोर्ट टेस्ट हो गया, प्रोजेक्ट टेक्निक आपके पास हो गया, मिनीसोटा मल्टीफेस पर्सनैलिटी इन्वेंट्री है, है ना, इनको पढ़ लेना अच्छे से, यहाँ से आप आराम से पढ़ सकते हो। आइजैक पर्सनैलिटी क्वेश्चनरी हमारे पास हो गई, ठीक है। और ये कुछ वर्ड हैं जो आपको पता होने चाहिए सारे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके पास। और फिर लास्ट है यहाँ पे school of psychology, different different school, जैसे स्ट्रक्चरलिज्म, ठीक है, स्ट्रक्चरलिस्ट जो अप्रोच थी उसमें जैसे विलियम वुंट थे, इनको father of psychology, scientific psychology कहा जाता है। फंक्शनलिस्ट में William James, father of American psychology, William Kilpatrick, John Dewey, Edwin Thorndike, R B Cattell, they all are functionalist approach. Behaviourist से बात करी जाए तो Ivan Pavlov, J B Watson, जीन प्याजे आपके पास हो गया, टॉलमैन हो गए, बी एफ स्किनर हो गए, जी एस हॉल हो गया और बंडुरा। साइको एनालिसिस में अल, Alfred Adler, Carl Rogers, sorry Carl Jung और सिगमंड फ्राइड है। होलिस्टिक अप्रोच में आपके पास है मैक्स वर्दमार, के कोफका, कोहलर हो गए, कर्ट लेविन हो गए। ये होल के साथ डील करते हैं। Whole is the difference from sum of part based on insight. और ह्यूमनिस्ट या मॉडर्न अप्रोच में आते हैं अब्राहिम मॉस्लो, इनको कहा जाता है father of trans person of psychology. Carl Rogers, G Allport, P F Druckers. Stress on human of choice, value and freedom. ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको एंड करते हैं। इसके बाद थोड़ा सा इसको सम अप करके एक और फाइल हम आपके पास लेके आएंगे। तो I hope आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये फाइल रहेगी। बहुत सारे क्वेश्चन आपको इसी फाइल से कवर अप हो जाएंगे। कुछ चीज़ों को हमने जल्दी करवाया क्योंकि वो चीज़ें कल हम ऑलरेडी इस फाइल में पढ़ चुके हैं। तो जो चीज़ें आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो उसको दोबारा करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। ठीक है, ओके, चलिए तो मिलते हैं आपके पास नेक्स्ट क्लासेस में। देखो यहाँ पे हमने ऑलरेडी कवर कर ली थी ना सारी चीज़ें, तो इसलिए मैंने ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगाया। ओके ओके, चलिए धन्यवाद। पीडीएफ फाइल हम डाल देंगे इंस्टाग्राम के ऊपर, सॉरी हाँ जो टेलीग्राम है वहाँ पे डाल देंगे।